गुड मॉनिंग एवर्वान आज हम पढ़ने जा रहे हैं लाइफ सैकल ओफ थ्रेट के बारे में ठीक है थ्रेट के जो लाइफ सैकल है उसमें कौन-कौन से कितनी स्टेट्स होती है ठीक है लाइफ सैकल ओफ थ्रेट इन जावा इस कंट्रोल पर जेवेम जावा वर्चौल होती है जब हम न्यू स्टेट होती है न्यू में जो हमारा थ्रेट हो स्टार्ट होता है ठीक है स्टार्टिंग फेस में जाता है यह रनेबल स्टेट में जाता है ठीक है रनेबल के बाद ठीक है रनेबल मतलब अब यह रनिंग क्यों में होता है कि अब इसने रन होना है ब्लॉक औन इंबुट आटपूड अगर इंपूट आटपूड फंशन परफॉर्म करे तेन वो ब्लॉक हो जाएगा वीट एक वीट फोर लॉक सस्पेंट वीट इन मैथर से यह ब्लॉक हो जाता है दैन अगर हम उसको अनब्लॉक करना जाते तो वह स्लीप डन हो गया कि हमार sleep done हो गई input output complete होगी lock available है ठीक है resume notify notify all इन सारे functions से हम क्या कर सकते हैं उसे unblock कर सकते हैं ठीक है फिर वो दोबारा से runnable में जाएगा क्यों में जाएगा देन वो running आएगा जब हमारा run method exit हो जाएगा जब हम stop कर जाएगे तब वो terminated last state हों भी हमारी terminated तब वो terminated state में आएगा ठीक है threat is in the new state if you create an instance of threat class but before the invocation of start method ठीक है threat is in new state if you create an instance ठीक है जब आप किसी threat का object create करते हो class का threat class का तो ठीक है threat जो होता है वो new state में होता है but before the है neustar method फेले जो होता है उसमें आप जो है प्रीइड का object त्रीट करते हैं यह जो है त्रफी इनाप्र गश्म क्रीड करते हैं एक यह घरिंड नहीं होता आपकी क्यों प्रीनिग होते हैं उसमें आपके स्टार्टिंग रणिंग पॉजिशन में ले के आना है ठीक है रणिंग पॉजिशन में ले के आना है ठीक है जैसे त्र चुडूलर जिस हगया घे आप आपना वाइटस इसने च्फिषिडू लगे एक सा यह आपके प्रोटी beis space शुडूल करते हैं जो आपके time slicing beis space करेगा उसहसाब से आपको क्या मिलेगा- thread मिलेगा चिक है उसहसाब से thread को CPU मिलेगा thread को cpu मिलेगा जब thread को CPU मिलेगा तब वो running state में होगा the thread is in the running state if the thread scheduler has selected thread जो है running state में होगा अगर thread scheduler उसे select करेगा ठीक है non runable होता Religbst graduate ठीक है non-runable होता है blocked state this is in the state when the thread is still alive but is currently not eligible to run ठीक है non-runable होता है blocked state अगर आपका thread जो है वो alive है but वो run नहीं कर पार ठीक है आपका thread alive है जिन्दा है but वो run नहीं कर रहा but is not currently not eligible to run क्योंकि वो blocked हो चुका है तो वो running position state में नहीं होता वो blocked हो जाता है देन आता आपका terminated a thread is in terminated और that state when it's run method exit आपका threat terminated हो जाता that state में चला जाता जब आप run method को exit करते हैं छीग है ओके thank you आज के लिए इतना ही बाकी हम कल करेंगे